Hello friends, welcome to my channel beauty and hair styles. आज मैं आपके लेके आई हूँ ब्यूटी की क्लास फोर्थ। क्लास फोर्थ जिसमें हम करेंगे all about makeup brushes. Makeup के ब्रशेस के बारे में पूरी नॉलेज लेंगे कि कौन-कौन से होते हैं, किस तरह से यूज़ किए जाते हैं, किस-किस पर्पस के लिए यूज़ किए जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मेरे पास आज यहाँ पे बहुत सारे ब्रशेस अवेलेबल हैं। ये देखिए, बहुत सारे ब्रशेस जो हैं मेरे पास अवेलेबल हैं। और सिर्फ ये ही नहीं, सिर्फ ये ही नहीं, इसके अलावा भी बहुत सारे ब्रशेस जो हैं अवेलेबल हैं। तो इन सब के बारे में आज आपको बताऊंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हमारा ये भी है मेरे पास, मेरे आगे काफ़ी सारे ब्रशेस पड़े हैं। तो हम चलते हैं सबसे पहले हमारे फर्स्ट ब्रश पे। देखिए ब्रशेस का काम क्या होता है। ब्रशेस यूज़ होते हैं हमारे मेकअप के लिए। क्या होता है ना कि जब हम मेकअप करते हैं तो ब्रशेस की हेल्प से, ब्राइडल मेकअप जो है ब्रशेस की हेल्प से किया जाता है। ब्रशेस, ब्यूटी ब्लेंडर्स, इनकी हेल्प से होता है। अब ये क्या करते हैं, इनका काम होता है आपके फेस पे ब्लेंडिंग का। जब हम ब्राइडल मेकअप करते हैं तो हम जब प्रोडक्ट लगाते हैं तो ऐसी बात नहीं है कि आप उसे हाथ से ब्लेंड नहीं कर सकते। आपको जैसे कंफर्टेबल लगता है आप इसे ब्लेंड कर सकते हैं, लेकिन ब्रशेस की हेल्प से वो अच्छे से ब्लेंड हो जाते हैं। मेकअप में हमें एक पर्टिकुलर सी लेयर देनी होती है जिससे कि एक इफ़ेक्ट आता है, उसके लिए हम ब्रशेस का यूज़ करते हैं। तो अलग-अलग ब्रशेस के बारे में मैं आपको आज रिप्रेजेंट करने जा रही हूँ। तो सबसे पहले हमारे पास है बिग फ़ैन ब्रश। ये जो ब्रश होता है, देखिए जो भी ब्रश होते हैं ना, आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं होती। आपके जो ब्रशेस होते हैं ना, उनके साइड में लिखा हुआ होता है। ये देखिए big fan brush. Big fan brush का काम, काम क्या होता है, जो आपके फेस पे एक्सेस प्रोडक्ट होता है उसे रिमूव करने का काम होता है। यहाँ पे, यहाँ पे जो एक्सेस प्रोडक्ट होता है उसे रिमूव करने के लिए हम बिग फैन ब्रश का यूज़ करते हैं। और इसके अलावा ये बहुत अच्छे से रिमूव कर देता है प्रोडक्ट को, बिग फैन ब्रश। तो ये हमारा फर्स्ट है बिग फैन ब्रश। सेकंड हमारे पास है फैन ब्रश का ही small fan brush, this one. ये बिग फैन ब्रश है, ये स्मॉल फैन ब्रश है। स्मॉल फैन ब्रश का यूज़ कहाँ किया जाता है? स्मॉल फैन ब्रश का यूज़ जब हम हाइलाइटर करते हैं ना, यहाँ पे हाईलाइट करने के लिए किया जाता है। ये जो एरिया होता है, इस एरिया को हाईलाइट करने के लिए किया जाता है। जब हमारा मेकअप कंप्लीट हो जाता है तो हम इस एरिया को हाईलाइट करते हैं। तो ये हमारा होता है small fan brush. Third एक और ब्रश है मेरे पास, ये हमारे पास स्मॉलर फैन ब्रश, ये हमारा थर्ड ब्रश है, ये भी हमारा फैन ब्रश है। इसका यूज़ नोज़ के एरिया को हाईलाइट करने के लिए किया जाता है। इस एरिया को और इस एरिया को नहीं, छोटे-छोटे पार्ट्स के एरिया को हाईलाइट करने के लिए किया जाता है। और इसका यूज़ बड़े एरिया को हाईलाइट करने के लिए या इस एरिया को या इस एरिया को हाईलाइट करने के लिए किया जाता है, जबकि इसका यूज़ स्मॉल एरिया को हाईलाइट करने के लिए किया जाता है। तो ये जो हैं ये हमारे फ़ैन brushes थे जिनके बारे में मैंने आपको नॉलेज दी। ये हमारे फर्स्ट थ्री फ़ैन brushes थे कि उनका हम कहाँ कहाँ यूज़ करते हैं। ठीक है, अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट ब्रश पे। हमारा जो नेक्स्ट ब्रश होता है इसके अलावा देखिए ये है हमारे पास कुछ brushes. This one, ये, ये वाला जो ब्रश है, ये जो ब्रश है पाउडर ब्रश, यानी कि बेस को प्रिपेयर करने के लिए अपने फेस पे जो पाउडर लगाया जाता है ना, वो इस ब्रश की हेल्प से लगाया जाता है। ये जो ब्रश है वो उसमें काफ़ी घना होता है और काफ़ी हेयर्स होते हैं, यानी हेयर ही होता है, और बहुत ईजिली ये जो है वो लग जाता है। और ये होता है हमारा पाउडर ब्रश। इसके अलावा पाउडर ब्रश के अलावा जो हमारे पास दूसरा है वो है ये वाला ब्रश। ये हमारा पाउडर ब्रश था, ये है, ये है ब्लश ब्रश, ब्लशर। ब्लशर हम अपने चीक्स पे अप्लाई करते हैं, ये जो पार्ट है, ठीक है, इस पार्ट को ब्लश करने के लिए हम ब्लशर, ये ब्लशर के लिए होता है, थोड़ा सा वाइट होता है, इससे थोड़ा छोटा होता है। और ये होता है हमारा ब्लशर ब्रश जो कि ब्लश अप्लाई करने के लिए यूज़ किया जाता है। इसके अलावा नेक्स्ट होता है हमारे पास फाउंडेशन ब्रश। देखिए इन तीनों में फ़र्क, पाउडर के लिए, ब्लशर के लिए, फाउंडेशन, ये थोड़ा फ्लैट टाइप होता है क्योंकि हमें यहाँ पे फाउंडेशन को ब्लेंड करना होता है, इसी वजह से ये फाउंडेशन ब्रश होता है कि फाउंडेशन को ब्लेंड करने के थोड़ा चपटा होता है, ये फाउंडेशन को ब्लेंड करने के लिए यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट हमारे पास आ, आ, होता है हमारे पास कंटूर ब्रश। कंटूर ये वाला जो ब्रश होता है वो थोड़ा एंगल में होता है और इसको कंटूर यानी कि इस पार्ट को कंटूर करने के लिए यूज़ किया जाता है। इसी वजह से ये थोड़ा एंगल में होता है क्योंकि हमारे जो ये पार्ट होता है ना ये भी थोड़ा एंगल में होता है, इसी वजह से इसको थोड़ा एंगल में रखा जाता है। तो ये होता है हमारे पास कंटूर ब्रश। तो हमारे पास बिग फैन brushes के बाद ये जो सारे brushes हैं ये जो उससे थोड़े छोटे होते हैं। अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट brushes की तरफ। नेक्स्ट brushes में हमारे पास आते हैं, सबसे पहले है ये आई शेडो ब्रश।
इसका यूज़ आई शेडो अप्लाई करने के लिए किया जाता है, यानी कि एक पर्टिकुलर फॉर्म में हमने आई शेडो पिक करनी है और उसे अप्लाई करना है, जस्ट आई शेडो ब्रश से कहा जाता है। ये ऊपर से थोड़ा राउंड मूव में होता है, राउंड मूव में। नेक्स्ट ये होता है हमारे पास ब्लेंडिंग ब्रश। आई शेडो को लगाने के बाद हमें उसे ब्लेंड करना होता है, तो ये एक फ्लफी ब्रश होता है जो कि फ्लफी होता है और इसका यूज़ किया जाता है ब्लेंड करने के लिए आई शेडो को, तो इसे बोलते हैं हम ब्लेंडिंग ब्रश, यानी कि आई शेडो लगाने के बाद उसे ब्लेंड करने के लिए जिस इस ब्रश का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट जो हमारे पास होता है ब्रश वो है, ये है हमारे पास, ये भी हमारा ब्रश, ये दोनों ब्रश हमारे आई शेडो, आई शेडो के लिए हमारे तीन ब्रश यूज़ होते हैं, तीन से भी चार। एक और ब्रश था आई शेडो के लिए, वो भी मैं आपको रिप्रेजेंट करूंगी। तो ये सारे हमारे आई शेडो के लिए यूज़ किए जाते हैं। नेक्स्ट हमारे पास होता है this one, ये होता है लिप ब्रश। बहुत ही छोटा होता है, बहुत ही पतला होता है और ब्रश, लिप ब्रश यानी कि लिपस्टिक अप्लाई करने के लिए लिप ब्रश, ये वाला बहुत छोटा होता है, इस ब्रश का यूज़ किया जाता है। ठीक है, लिप ब्रश के बाद हमारे पास आता है मस्कारा यानी कि लैश ब्रश। देखिए जैसे कि मस्कारा अप्लाई करते हैं ना, तो इसमें ऐसे ही लैश होते हैं, तो इसको इस तरह से मस्कारा अप्लाई करने के या लैश को सेट करने के लिए किया जाता है, आई लैशेज को सेट करने के लिए किया जाता है। इसके अलावा नेक्स्ट है हमारे पास आईब्रो कॉम्ब। जब आईब्रो कॉम्ब करते हैं तो यहाँ पे छोटी सी एक पतली सी कॉम्ब होती है आईब्रो को, इसको सेट करने के लिए ब्रश दो फॉर्म की डबल साइडेड होती है। ये होते हैं हमारे पास आईब्रो कॉम्ब ब्रश, आईब्रो को सेट करने के लिए। नेक्स्ट होता है हमारे पास ब्लीच ब्रश, ये ब्लीच को अप्लाई करने के लिए यूज़ होता है। नेक्स्ट ये हमारे, इसके अलावा हमारे और जो brushes हैं, नेक्स्ट ब्रश है हमारे पास मीडियम एंगल शेडिंग, यानी कि एंगल में शेडिंग देने के लिए, हमारी आईज के जो एंगल्स होते हैं ना उनमें शेडिंग देने के लिए मीडियम ब्रश, ये भी थोड़ा एंगल में होता है, ये देखिए एंगल है इसका थोड़ा, और उसको शेडिंग देने के लिए मीडियम एंगल शेडिंग ब्रश का यूज़ किया जाता है। एंगल मीन्स टू से कि इस तरह के एंगल्स, एंगल में बना हुआ होता है। अब ये तो हमारा मीडियम शेडिंग एंगल। नेक्स्ट हम देखते हैं, नेक्स्ट है हमारे पास आई कॉन्टोर ब्रश। आईज को कॉन्टोर करने के लिए इस ब्रश का यूज़ किया जाता है, यानी कि इस एरिया को, इस एरिया को और यहाँ से ऊपर से ये सबको कंटोर करने के लिए इसका यूज़, आई कंटोर ब्रश का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट है हमारे पास लार्ज आई शेडो ब्रश, ये होता है लार्ज आई शेडो, बड़ा आई शेडो ब्रश होता है। इसका यूज़ काफ़ी कम होता है, मैं इसका यूज़ बहुत कम करती हूँ, मेरे पास इसका बहुत कम यूज़ है। आ, क्योंकि आई शेडो पे इतना ब्रश, बड़ा ब्रश थोड़ा यूज़ करना थोड़ा डिफ़िकल्ट होता है, तो इसी वजह से मैं इसका यूज़ नहीं करती। मैं छोटे ब्रश का यूज़ करती हूँ क्योंकि उससे हमें एक पर्टिकुलर शेप मिलती है, इस वजह से मैं उन ब्रशेज़ का यूज़ करती हूँ। नेक्स्ट हमारे पास नेक्स्ट ब्रश है, वो है कंसील ब्रश। आईज़ को कंसील करने के लिए, यानी आई शेडो को पहले कंसील करना पड़ता है, तो आईज़ को कंसील करने के लिए कंसील ब्रश का यूज़ किया जाता है। ये कंसील ब्रश, देखिए इनके अलग अलग brushes क्यों होते हैं, हर एक ब्रश के शेप, एंगल से कि इसकी भी एक एंगल है, एक पर्टिकुलर एंगल पे है, ये इस तरह के पर्टिकुलर एंगल पे, तो एंगल्स पे होते हैं। तो ये हमारे पास है आईज़ के लिए कॉन्टोर करने का ब्रश, आईज़ को ओ कंसील करने का ब्रश। नेक्स्ट हमारे पास है आई लाइनर ब्रश। ये हमारे पास आई लाइनर अप्लाई करने के लिए बहुत ही छोटा होता है और थोड़ा सा हार्ड होता है और इजीली आई लाइनर को अप्लाई कर देता है। और ये देखिए बहुत पतला है, ठीक है ना, ये नहीं है कि पतला नहीं है, बहुत पतला है और इजीली आई लाइनर को अप्लाई करने के लिए इसका यूज़ होता है। इस ब्रश का यूज़ भी बहुत कम होता है क्योंकि आईलाइनर के लिए ऑलरेडी काफ़ी brushes उनके साथ भी आते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास मीडियम आई शेडो ब्रश। ये हमारे पास आई शेडो का ही मीडियम आई शेडो ब्रश है, इसका यूज़ हम कर सकते हैं। लार्ज आई शेडो ब्रश का यूज़ बहुत कम होता है, मीडियम आई शेडो ब्रश का यूज़ हो सकता है। यानी कि आपको आपके हैंड में जो भी ब्रश है, आप वो ब्रश उस चीज़ के लिए कंफर्टेबली यूज़ होना चाहिए। अब हम नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट ब्रश है angle brow brush. Angle brow brush यानी कि इसको एंगल देने के लिए ब्रो ब्रश का यूज़ किया जाता है। This one बहुत लंबा है और पतला है, एंगल देने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। अब नेक्स्ट ब्रश है हमारे पास स्मज एप्लीकेशन। इसके लिए इसको आप अपने स्मज यानी कि आई शेडो के लिए ही कुछ कलर पिक करने के लिए कर सकते हैं। ये होता है हमारा स्मज एप्लीकेशन ब्रश। जैसे कि आपके आई शेडोज़ में जो पाउडर वाली जो आई शेडोज़ होती हैं उनके लिए इसका यूज़ किया जा सकता है। नेक्स्ट जो ब्रश है हमारे पास वो है हमारे पास आईलाइनर ब्रश। ये भी हमारे पास आईलाइनर ब्रश ही है। देखिए पहले भी हमारे पास एक आईलाइनर ब्रश आया था, मैं आपको दिखाती हूँ।
ये वाला, ये आईलाइनर ब्रश आया था। दोनों में फ़र्क क्या है? ये आईलाइनर ब्रश बिल्कुल वैसा है जैसे हमारा नॉर्मल होता है। नॉर्मली ये देखिए, ये वाला और ये वाला, आ, इसको इस तरह से देखिए, ये देखिए, ये थोड़ा एंगल में है और ये वाला जो है ये बिल्कुल वैसा है जैसे आपकी बॉटल्स के साथ, जैसे बॉटल्स लिक्विड आईलाइनर उसमें होता है वो वाला ब्रश है, लेकिन ये थोड़ा चौड़ा है, पतला है और आ, एंगल में है। तो दोनों ही बेनिफिशियल रहेंगे। आ, लेकिन मैं आपको ऑलरेडी बताया है कि आपकी जो आई लाइनर्स होते हैं उसमें ऑलरेडी आपको brushes अवेलेबल होते हैं, तो इस इसी वजह से इनका यूज़ कम होता है। जो हमारा लास्ट ब्रश है वो है स्पॉन्ज आई शेडो ब्रश। देखिए स्पॉन्ज के मैंने आपको दो ब्रश दिखाए हैं, एक ये वाला दिखाया था, एक ये है। ये भी स्पॉन्ज का ही होता है और इससे भी आई शेडो अप्लाई कर सकते हैं और इससे भी अप्लाई कर सकते हैं। ये थोड़ा बड़ा होता है और ये थोड़ा छोटा होता है, स्पॉन्ज आई शेडो ब्रश। तो आ, और ये थोड़ा टिल्ट में है, ये वाला ब्रश जो है ना वो थोड़ा टिल्ट में है, ठीक है ना। और इस तरह से जो है ये हमारे सारे ऑल टाइप Of Brushes हैं और जो कि मेकअप में यूज़ किए जाते हैं। तो फ्रेंड्स ये है हमारी क्लास फोर्थ, जिसमें हमने सारी मेकअप के brushes के बारे में आ, बात की है कि कौन सा ब्रश किस लिए यूज़ किया जाता है। तो फ्रेंड्स I hope so कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। तो मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट क्लास में, फिफ्थ क्लास में। तो ये हमारी फोर्थ क्लास थी। तो thank you video देखने के लिए और ज़्यादा अपडेटिंग वीडियोस के लिए आप मेरे channel beauty And Hairstyles में सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you, good bye.